सरकार ने नोट बंदी के बहाने पूरे देश को लाइन में लगा दिया था कैश को निकालने के लिए अपना पैसा निकालने के लिए हम सब को लाइन में लगना पड़ा था और एक बार फिर भारती जन्ता पार्टी और उनके लोग एनएरसी के माद्यम से लोगों को लान में लगाना चाहते हैं जिससे उन्हीं अधिकार मिल जाएं एक बार अपना ही चेश निकालने के लिए लान में लगना पड़ा और वही भारती जन्ता पार्टी दुबारा ऐसा करना चाहती है कि अपने अधिकारों के लिए लोग लाइन में लग जाएं आज अर्थ ववस्ता चौपट है दुरोजगारी चरम सीमा पर है किसान के सामने ऐसा संकट कभी नहीं आया जैसा दिखाई दे रहा है इतनी अर्थ ववस्ता कभी नहीं डूबी होगी और या यह कहें कि अर्थ ववस्ता को पूरा का पूरा चौपट कर दिया है महलाएं सुरचित नहीं है बेहनें हमारी सुरचित नहीं है गुरोजगार नौजवान रोजगार के लिए भटक रहे हैं इन सबसे ध्यान हटाने के लिए जानबूश करके भारती जनता पार्टी ने सिचिजन्स अमेंडमेंट एक्ट बनाया है एन आर्सी जैसी की ध्यान की बार बार देते हैं और देखिए भारती जनता पार्टी का खेल एकी तीर्ट से कितने लोगों को दुखी कर दिया नौर्थ एस्ट में सवाल दूसरा है बंगाल में दूसरा है और उत्त प्रदेश बिहार और पूरे देश में जो लोग निकल करके आए हैं वो नहीं चाहते हैं कि संविधान से छेड़ खानी हो जो संविधान ने हमें अधिकार दी हैं वो अधिकार हमारे बचे हैं और हमारे मुक्य मंत्री जी तो कमाल के हैं धमकी दे रहे हैं उत्तव देश के मुख्यमंत्री एक बार धमकी नहीं दी इन्हों ने सदन में कहा कि ठोको और उसका पड़ाम क्या हुआ कि दिर दोस्त लोग की जान चली गई मुख्यमंत्री कह रहे हैं बदला लो जितनी भी उत्तपदेश में जान गई है ये उत्तपदेश के सरकार मुख्यमंत्री जी की भासा की बज़े से गई है जहां लोग सांती पूर ढंग से निकले लोग सांती पूर ढंग से अपने बरोद कर रहे थे ये तो अधिकार हमें मिला है इन अधिकारों से भी वंचित करने का काम अगर कोई कर रहा है तो भारती जनता पार्टी है और खासकर उत्तपदेश की सरकार कर रही है समाजवादी पार्टी ने पहले भी ऐसे काले कानून का बरोध किया है लोग समाए में भी, राज समाए में भी, जनता के बीच में भी और आज भी बरोध करती है NRC जैसे के पक्षमे समाजवादी पार्टी कभी नहीं हो सकती और ये सब जानबुश करके इसलिए हो रहा है क्योंकि भारती जनता पार्टी की सरकार असफल हुई है जो लोग ये नारा देते हैं, जो स्क्रीम के पीशे लगा हुआ है नारा ये हमारी पुराना सदियों पुरानी बात हजारों साल पुरानी बात जो हमारी पहचान है हमने भारत के लोगों ने जो भी आयों से सुकार किया और भारती जनता पार्टी के लोग यही कह करके दुनिया में गर्व करते थे कि हम उजधर्ती के लोग हैं हम उजधर्ती से आते हैं हम उजधर्ती के रहने वाले हैं जहां पर सब को सम्मान मिला हक मिला और सब को बराबरी के साथ देखते हैं बताओ हमारी पनमपरा का क्या होगा दुनिया में क्या मूँ लेकर के जाएंगे आप आज केवल भारत में विरोध नहीं हो रहा है दुनिया का कोई कौना नहीं बचा जहां विरोध नहीं हो रहा हो जहमिया के बाद, A.M.U. के बाद दुनिया की कोई इनिवस्टी नहीं बची जहां पर विरोध नहीं हो गया हो तो ऐसी क्या बात है और वज़े साफ है कि जब अर्द ववस्ता डूब गई हो किसान की आय दोगनी न कर पा रहे हो गन्य की कीमत न दे पा रहे हो जो बकाया है गन्य का वो न दे पा रहे हो जो गन्य की कीमत बढ़नी थी वो न दे पा रहे हो दान की खीमत नहीं दे पारें किसान को आलु की कीमत नहीं दे पारें किसान को और बड़ा दावा करते थे कि हम इंवेस्टमेंट लेके आएंगे जिस तमें 370 पे बेहजु तब भी मैंने कहा ये कश्वीन में क्या इंवेस्टमिन लाएंगे जब उत्तरपदेश जैसे प्रदेश में कोई इंवेस्टमिन नहीं आया है हम जानना चाहते हैं कि क्या इंवेस्टमिन आया है और जो हालात पैदा देश के कर दिये हैं मल्टी नेशनल कंपनिया भी अपना मुनाफ़ा लेकर के भारत से जा रही है कोई इन्वेश्मेंट नहीं आया है ये केवल लोगों का ध्यान हट जाए और जहां तक सबाल धंगों का है दंगा कराने वाले ही तो सरकार में बैठे है क्या पिछले वर्ष लोगों को याद नहीं है कौन लोग कराते थे दंगा और दंगे से लाफ तो उसी को मिलेगा जो सरकार में रहते है इसलिए जान बूश करके भाती जंता पार्टी नफरत फैला रही है लोगों को ढरा रही है और कैसे नफरत की दीवाल और बड़ी पैदा हो जाए समाज के अंदर उसकी तैयरी भारती जंता पार्टी कर रही क्योंकि असली मुद्दों पर भारती जंता पार्टी अस्फल हुई है अगर वीडियो क्लिप देखकर के ये चिन्नित करिये सरकार के कौन लोग आगे घटना कर रहे थे तो सरकार को वो वीडियो भी देखना चीए जहां पर सांती पूर ढंग से साशन और परसाशन के लोगों ने लोगों के साथ जो अन्याय किया जो शुरुवात की है तोरफोर की है कई वीडियो ऐसे हैं जो सरकुलेट हो रहे हैं जिसमें पुलिस खुद तोरफोर कर रही है पुलिस खुद उक्सारी है जहां और प्रदेसों से सूचना आ रही थी दिली से सूचना आ रही थी बंगाल से सूचना आ रही थी क्या होता प्रदेस में नहीं किया है पुलिस न गई तो हम तो साहसन प्रसाहसन से करेंगे आखिर क्यार वो बस आई कैसे लाया कौन उसका वीडियो भी तो आपके पास होगा अगर आप गाउं से आते होंगे के वल एक उथार्ण में देदू गाउं में किसी भी गरीब का घर का जगैज उसके पास नहीं है हमें लादें वो लोग जो गाउं में रहते हैं निवास करते हैं कितने लोगों के पास अपने जमीन के खाउंगे अगर आप गाउं से आते होंगे अपने गाउं में पूछिए कि कितने लोगों के पास अपने कागज है गरीब पर कागज नहीं है पता उस सपेरे कहां से लाएंगे जिनकों हम बीन कई बार यहां पर बजवा चुके है ऐसे तमावन लोग है जिनके पास कागज नहीं है सरकार चाहती है कि नोटबंदी से जिस तरीके से लाइन में खड़ा कर दिया तक कैश के लिए उसी तरीके से लोग भी अपने अधिकारों के लिए खड़े हो जाए लाइन में और तमाम जो सबाले उनको भूल जाएं नफरस्त इनको लाब मिलता है समाजवादी पार्टी का कारकर सांती पूठ धंग से हुआ है समाजवादी कारकर ताओं ने सांती पूठ धंग से अपनी बात कहने का काम किया धर्णा दिया है अगर किसी ने माहौल विगाड़ा है तो वो सरकार के इस शारे पर सरकार के इस शारे पर सब कुछ हुआ है क्या मुख्यमेंत्री की भाषा हो सकती है कि बदला लो, ठोको और फिर क्या न्याय केवल जंता के साथ नहीं क्या प्रैस के लोगों के साथ नहीं हुआ क्या वो घटना भूल गया आप जिस पत्रकार ने केवल ये दिखा दिया था या खाना नहीं मिलना है भोजन नहीं मिलना था क्या पत्रकारों के साथ अन्याई नहीं हो रहा क्या एक आप के हमारे बीच में बेटे पत्कार साथी के साथ अपमान का काम नहीं हुआ क्या नहीं कहा गया कि दाड़ी नोश ली जाएगी कि क्या आप बातें भूल गए दिवाली और रमजान की वह बातें भूल गए क्या कविस्तान तो सम्शान की यह भाशा कौन सी हो सकती आज आज के जमाने में जहां इंटरनेट बंद कर देते हों कि कपड़े से हम पचान लेंगे कौन है कि क्या आप नहीं जानते डूपती अर्दवरस्ता को को जवाब नहीं दे पा रहे हैं नौजमान खड़े हैं लाइन में नौकरी रोजगार के लिए उनके पास क्या है पताओ को इन्वेस्टमेंट है हो तो बताओ आप पड़ोस का उन्नाव देख लीजिए दो दो बेटियों ने की जान चली गई किसलिए कि केवल नयाह मांग रही थी दो बेटियों को आदमधा करना पड़ा और दोनों बेटी इस दुनिया को छोड़ चुकी है केवल नयाह के लिए एक बेटी तब बची और तब जाकर सुप्रीम कोर्स को नयाह मिला क्या आप पड़ोस में नहीं क्या हो रहा है भारती जनता पार्ची के नेताओं के क्या स्टेटमेंट नहीं सुने आपने उनके बड़े नेताओं से लेकर के छोटे नेता क्या नहीं कहते हैं कि एनरसी लागू होगी ये सरकार के इशारे पर जान बूच करके जलाई गई चीज़ें जिससे की आंदोलन और लोगों को ड़ाया जा सके आंदोलन जो हो रहा है शांती बूर ढंग से उसको दबाया जाए ये जान बूच करके किया जा रहा है इसलिए जिससे की आंदोलन नकिया जनता को ड़ाया जा सके लेकिन जनता सांती पूर ढंग से बुरोध करती रही है और लोगतंतर को बचाने के लिए वो खड़ी रहीगी जनता सरकार ने नोड़ बंदी में क्या उधार नड़ दिया था सरकार ने नोड़ बंदी में क्या कहा था सरकार ने नोड़ बंदी में कहा था कि काला धना जाएगा वर्ष्टा चाया खतम हो जाएगा लेकिन सरकार की बैंके डूप गई उद्विवपती बरबाद हो गए जी एस्टी में क्या कहा था सरकार ने क्या सब हम भूल गए 370 हटाते समय कहा कि हम कश्मीन में इंवेस्टमेंट लाएंगे वहाँ के लोगों को नौकरी देंगे टूरिसम बढ़ाएंगे कहांगे आवो नौकरी कहांगे वो टूरिसम बताओ तपदेश में प्रधानमंती राश्पती और नजाने किस-किस प्रधानमंट ला यांकि कि इंवेस्टमेंट भूल जाएए और जो मल्टी नैशन कंपणी यह सरकार हटाइए जंता से यह इपील है क्यूंकि कि विधायक 2020 खेलने के पूरे मन में हैं नया साल आएगा तो देखेगा विधायक कैसे 2020 खेलने सरकार के साथ अभी सदन में तो आप ने देखा था उनका गुस्सा और ये 300 विधायक जो नाराज के साथ इसलिए मुख्वंती जीए ना जानें यो जान लें कि जिनके शीशों के घर होते हैं वो पत्तर नहीं फैकते आप उनका वीडियो हर जगे है एवलेविल है आप पूरा देख लीजिए सासन प्रशासन क्या कर रहा था अमिताब बाश्पेई केवल वहां लोगों को समझाना समझा रहे थे पहले तो अपनी भाशा ठीक करी है वैद बोट तबी मैं जवाब दूँगा जब अपनी भाशा ठीक रखेंगे आप जो दंगा खड़ने वाले लोग है वो सरकार में बैठे हैं संबिदान से छेड़ खानी नहीं हो यही सबसे बड़ी आपक्ती है क्या आप चाहतें कि प्रेंबल में दुआरा यहां स्क्रीन पे लादू जिसे आप भी पढ़ने आप भी दुश्च को बता दें बहुत सारी सुचनाय ऐसी मिली हैं जहां लोगों का नहीं पता लग रहा है और जो इन लोगों की जान भी गई वो गरीब लोग हैं लगनों का जो जान गई जिस की वो केवल अपने लिए दवाई और खाने का अंतिजाम कर रहा था उसे कहीं ये लगा कि कर्फियू ना लग जाए क्या वो दूसी था उसमें इसलिए मैं कह रहा हूं कि ये लोग तंत्पे भरोसा करने वाली सरकार नहीं है अभी तो प्रेस के एक ही दो लोगों के साथ हुआ है अफमान का विवार मैं जानता हूं आप मैंसे बहुत सारे लोग हैं जो इस सरकार को हटगना चाहते हैं आप मेंसे बहुत सारे लोग हैं जो लोग तंद को बचाना चाहते हैं समय आने पर आपका भी गुस्ता दिखाई देगा मुझे जानता हूं इस बात को लेकिन मुझे जानकारी सदन से मिली है कि बिधायकों ने नए वर्स पर मन वनाया है 2020 खेलने का और इसी लिए सरकार ध्यान हटाना चाहती है आप ने सदन में देखा था कि नाराज कितने बैठे थे हम तो समर्थन देने वालों में से हैं पूरे जो एफेक्टेड एरिया से वहां से बहुत से लोगों के परिवार से पूरे पूरे लोग उठा लिये गए हैं महिलाएं और बुजर्ब भी उठाए गए हैं देखे मुसे आप से अपील है कि आप लोग भी समयधान और देश बचाईए आपका योगदान हमेशा रहा है आगे भी रहे यह जान बूज करके सरकार डराना चाहती है लोगो नफरत फैलाना चाहती है सरकार तो दो यार साथ का भी जुर्माना देदें मुख्यमंत्री जी नहीं जो गोरगपुर में दंगे हुए थे उसका जुर्माना कौन देगा अगर शुरुआत हो तो सरकार अपनी शुरुआत करें वहां से मैं फिर एक बार अपील करता हूँ कि जो बात कहनी है बहुत शांती बूर ढंग से जो हमारे लोकतंत को मजबूत करें समाज के तानेवाने को मजबूत करें उसी तरह की बात रखी जाए उसी तरीके के धरने हों वीजेबी के लोगों को खुद नहीं पता है कि क्या करने वो देश के साथ उन्हें तो इंवेश्मेंट लाना था किसानों की हाला ठीक करनी थी क्या गन्ये की रेट बढ़ी क्या धान की कीमत मिली क्या आलू की कीमत दे प्रतिमा लग रही है बताईए किसके बनाये पर प्रतिमा लगा रहे हैं है कि कम से कम उनके गाहों में जहां वो पैदा हुए थे वहां एक बना देते थे आक्सपोर्ट जैसी इनिवस्टी केंवरिच जैसी इनिवस्टी बनाते हुआ क्या बडेशुर की तरफ नहीं और वो सरकार जो अंतेश्टी जो विसर्जन जिसके पैसे नहीं कर पाई थी तोचिए वह सम्मान करेंगी सरकार क्योंकि धोका दे रहें सम्मिल करके जनता को उसमें शामिल दिल्ली वाले भी हो रहे हैं अब तो काम अपना नहीं है उनका क्या लोग भूमन उनका है जिस कभी-कभी आप बैठते हैं क्या वो कुर्सी वो लग लेका रहा है थे भूल जाये मैंने तस्वीर देखी है लोग भूमन में जिस इन्वेस्टमेंट की बात हो रही थी वो सोफेवी समाजवारी सरकार के समय लाए गए थे उसी में इन्वेस्टर वो बैठे थे लोग भूमन में अरे अगर दोसों आ जाएं पचास हमारे ले ले मुख्यवंत्री बढा ले अपना आपको गिंती नहीं पता है क्या और नहीं यह बंपर ओफर है नए साल पर टुंटी टुंटी का जब ऐसा सर्प्राइज मिल जाएगा क्या आपको पता था जो मुख्यंत्री है वो बन जाएंगे क्या जब आपको पहले सर्प्राइज मिल जाएगा वह यह सितारे तारे और नच्छत तो यही कहते हैं हम उन से साफधान रहेंगे हैं कि डराने की रादनी नहीं करते हैं वो बिधायक डरा रहे हैं और वो गिंती ज्यादा बड़ी है हमारे उमर बैठे हैं बीच में यहां क्या पुलिस फेर है क्या यह पुलिस फेर है क्या यह पुलिस उत्तर प्रदेश की जिस प्रदेश के मुख्यमंत्री है कहते हो बदला ले लो उस प्रदेश की पुलिस फेर होगी क्या उम्मीद करोगे आप क्या इतना अच्छा भवन बनाया इसलिए क्या नियाए वहां बैठ करके करें लोग इसलिए मैंने कहा कि जिनके घर शीशे के होते हैं वो पक्तर नहीं फेका करते हैं के अगर хорошо के इसलिए मैं आप आप सुष्ष्यमन कहँए और य इसलिए होलो का जो आपृए तो ही किल्स ऑप और आप और व्जे तुम जफें सकते हो आप जानाे से तो कभी साथ वज़एंबी जगहोगे आप तेज तारीक का हमारा कारक्यम था बिजनौर का जौदी चरन सींगी के समान में हम सब लोग इखटे होकर के उनके सम्मान वे किसांदेवस मना रहे थे है लेकिन बताईए कारक्यम केंजिल बिया कग धारा एक 174 लागू है तो 25 तारीकों भी धारा 174 लागू होगी क्या हम उस दिन का इंतजार करेंगें क्या धरह 144 के अंदर वो नहीं आते क्या क्या धारह 144 उनके लिए नहीं है धारह 144 केवल मा बिपक्षी लिए ए क्या चीज हम तो लखनों से लेकर के गए थे लखीमपुर तक कितनी कम जो धारा 144 थी तोड़ते चले गए जैसे लखीमपुर तक गए और लखीमपुर से बापस आ गए धारा तोड़ते गए धारता तोड़के आ गए तो इसलिए हम आप से सवाल पूछ रहे हैं कि केवल धारा 144 कुछ लोगों के लिए है क्या देश के प्रधान मंत्रीची के लिए नहीं है आज कल ग्राउन के हम भर ने बताईए हमारा हॉल लवालब भरा हुआ है यह क्या बात हुई हॉल भरा हुआ है हमारा लवालब क्या आपको नोट बंदी याद नहीं जनता को नोट बंदी याद है समाजबादी लोग ऐसे नहीं होते हैं जैसा आप समझ रहे हों बहुत धन्यवाद आपका